नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अमारे चैनल पर तो बारत्र पाकिस्तान के बीच जो मुकाबला कल पूरा नहीं हो पाया था बारिस की बज़े से मुकाबला रोक दिया गया था और रेजर्व डे में सिप्ट कर दिया गया था यानि कि आज 11 सिप्टेमबर को दुफार लाइकन दबा दें तक कि मारे वीडियो स्की नोटिप्रिकेशन आपको मिलती रहे साती वीडियो को लाइक कर दें तो चलिए बताते हैं कि क्या कहता है कुलंबो का वेदर अप्डेट्स आप पोता दूं कि सुवय में कोव्य में बारिस हो रही थी जमा-जम बारिस हो रही और जो ग्राउंट से कबर लगे तो भी हट चोके हैं ग्राउंट पूछ दरी के सुख रहा है और मुकाबले के लिए ग्राउंट तज्यार किया रहा है और आप को दा दूं कि आज जो मुकाबला पूरा होने के चांसें कि अभी तक जो अफ्डेट आ रही है वेदर को लेकर पॉजिटिव अपडेट हैंगी अच्छी खबर है एंडिया वजित पाकिस्तान की बीचिस मुकाबले को लेकर मुकाबला पूरा होने की समभाबना अभी बनी हुई लेकिन मुकाबला सुरू होने के बाद अगर कल के जैसे आज भी बारिस होती है तो ये मुकाबला पूरा नहीं हो पाएगा फिर इस मुकाबले में जो है ओवर्स कम करने पड़ेंगे लेकिन हम ऐसा चाहते नहीं हम चाहते हैं कि पूरा मुकाबला देखने को मिले 50-50 ओवर का मुकाबला हो और जहां से कल मुकाबला रोका गया था 24 दिसम्ला वेक ओवर में टीम इडिया ने दो विकिट गवा कर 147 और मना लिये थे वहें से मुकाबला सुरू हो और दबस दस तरीके थे ये कॉंट्रेस चल रहा था इन्हें वजित पाकिस्तान के बीच अब बारिस जो है वो दखल ना दे और ये मुकाबला पूरा देखने को मिले जिस तरीके से हैं फैंसे इस मुकाबले को पूर देखना चाहते हैं लेकिन नहीं देख पा रहे हैं बारिस की बज़े से लगातर इस मुकाबले में खलर हो रहा है 2 सेप्टेमर को हमने देखा कि वहां भी मुकाबला पूरा नहीं हो पाया बारिस के बज़े से वो मुकाबला भी धुल गया था वो मुकाबला घद्ध हो गया था और उसी को देखते हुए इन्यवस्ट पाकिस्तान की बीच बड़ा मुकाबला है इस मुकाबली के लिए रिजर्व विडियो रखा गया था कल भी मुकाबला पूरा नहीं हो पायता वारिस की वज़े से लेकिन आज उम्मीद है कि आज मुकाबला पूरा हो और जो फेन्स मुकाबली का अंतजार कर रहे हैं पुरा मुकाबला देखने चाते हैं और